किसान भाइयों, आज हम सोयाबीन के लिए दो सबसे अच्छे फंगीसाइड के बारे में बात करेंगे, जिसमें पहला BASF का प्रायक्सर फंगीसाइड और दूसरा सुमिटोमो का स्वाधीन फंगीसाइड। ये दोनों ही काफ़ी अच्छे फंगीसाइड है। हम बात करेंगे कि सोयाबीन की फसल में इन दोनों में से कौन सा फंगीसाइड देना चाहिए, इनकी कितनी मात्रा लेनी चाहिए, इन दोनों का प्रयोग करने से कितना खर्चा आता है और सोयाबीन के लिए इनमें से कौन सा फंगीसाइड अच्छा रिजल्ट देता है। वीडियो को पूरा देखिए। जो नए साथी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबाएं, इस वीडियो को अधिक से अधिक संख्या में लाइक करें और अन्य किसान भाइयों तक भी शेयर करें। तो चले वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं BASF के प्रायक्सर फंगीसाइड के बारे में। ये काफ़ी अच्छा फंगीसाइड है और ख़ास करके बहुत से किसान भाई इसके बारे में जानते हैं और सोयाबीन की फसल में इसका प्रयोग करते हैं। इसमें दो टेक्निकल पाए जाते हैं। पहला टेक्निकल पायराक्लोस्ट्रोबिन 333 ग्राम लीटर और दूसरा टेक्निकल फ्लूक्सा पायरोक्साइड एक सौ सड़सठ ग्राम प्रति लीटर एससी यानी कि सॉलिड लिक्विड फॉर्मुलेशन में इसमें दो टेक्निकल पाए जाते हैं। यह एक ऐसा फंगीसाइड है जो फसल में टॉनिक का काम भी करता है, साथ ही सभी प्रकार की फंगस को कंट्रोल करता है। बात करें इसका प्रयोग करने से किस किस प्रकार की फंगस को कंट्रोल करता है, तो सोयाबीन की फसल में चाहे किसी भी प्रकार की फंगस हो, rust, powdery downy mildew, anthracnose, aerial blight, Cercospora, leaf spot इत्यादि, यानी कि सोयाबीन की फसल में लगने वाली ए टू जेड सभी प्रकार की फंगस को BASF कंपनी की प्रायक्सर फंगीसाइड कंट्रोल कर लेती है। यह पौधे में फंगस को कंट्रोल करती है, इसके अलावा पौधे में हरापन लाती है, एक प्रकार से पौधे में टॉनिक का काम करती है। अगर इसकी मात्रा के बारे में बात करें तो 120 एम एल एक एकड़ में प्रयोग करना चाहिए। प्रयोग करने के बाद एक से डेढ़ घंटे तक बरसात ना हो, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिए। इसके 120 एम एल की प्राइस करीबन 900 से 1000 रुपये के आसपास होती है। अगर बात करें सुमिटोमो के स्वाधीन फंगीसाइड की, तो यह भी काफ़ी अच्छा और पुराना फंगीसाइड है। बहुत से किसान भाई इस फंगीसाइड का भी प्रयोग करते हैं। इसमें पहला टेक्निकल टेबुकोनाजोल 10% और दूसरा टेक्निकल सल्फर पैंसठ प्रतिशत डब्ल्यू जी फॉर्मुलेशन में पाया जाता है। यह भी एक प्रकार का कॉन्टैक्ट प्लस सिस्टमेटिक फंगीसाइड है। इसमें टेबुकोनाजोल एक प्रकार से सल सभी प्रकार की फंगस को कंट्रोल करता है और दूसरा इसमें जो सल्फर पाया जाता है वो पौधे में पोषक तत्वों की पूर्ति करता है, यानी कि इसमें इसका प्रयोग करने से फंगस भी कंट्रोल होती है और साथ ही पौधे को सल्फर तत्व की पूर्ति भी हो जाती है। अब अगर इसके बारे में बात करें कि ये कौन-कौन सी फंगस को कंट्रोल करता है, तो ये मुख्य रूप से blast, rust, powdery mildew, downy mildew, anthracnose इत्यादि प्रकार की फंगस को कंट्रोल करता है। यानी कि यह सोयाबीन की फसल में लगने वाली सभी प्रकार की फंगस को कंट्रोल नहीं कर पाता है। अगर फसल में फंगस का कम अटैक है तो आप स्वाधीन फंगीसाइड का प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही सल्फर की कमी नज़र आती है तो इस फंगीसाइड का प्रयोग करने से दो फायदे आपको मिल जाते हैं।
इसका प्रयोग 450 से 500 ग्राम प्रति एकड़ के आसपास प्रयोग आपको करना चाहिए। इसका रिजल्ट भी आपको 10 से 15 दिन के आसपास मिलता है। अब अगर इसके कीमत के बारे में बात करें तो इसके 500 ग्राम के पैक की कीमत करीबन 400 से 500 रुपये के आसपास होती है। अब बात करें कि सोयाबीन के लिए इन दोनों फंगीसाइड में से कौन सा फंगीसाइड अच्छा है। किसान भाइयों, BASF का जो प्रायक्सर फंगीसाइड है इसका प्रयोग करने से फसल में टोने का फ़ायदा मिलता है और ये ए टू जेड सभी प्रकार की फंगस को कंट्रोल करता है। करीबन 20-22 दिन के आसपास लंबा समय तक इसका रिजल्ट किसानों को मिलता है। लेकिन प्रायक्सर फंगीसाइड थोड़ा महंगा पड़ता है क्योंकि ये सभी प्रकार की फंगस को कंट्रोल करता है। इसमें दो टेक्निकल पाए जाते हैं। अब बात करें स्वाधीन फंगीसाइड की तो इसमें यह भी छोटी मोटी सभी प्रकार की फंगस को कंट्रोल करती है, साथ ही इससे सल्फर की पूर्ति हो जाती है और ये काफ़ी सस्ता भी पड़ता है। अब बात करें कि आप कौन सा फंगीसाइड प्रयोग कर सकते हैं। अगर फसल में फंगस का अटैक कम है, कम खर्चे में आप फंगीसाइड का स्प्रे ले रहे हैं तो स्वाधीन फंगीसाइड का स्प्रे आप कर सकते हैं। पौधे में अत्यधिक फंगस का अटैक है, पहले स्प्रे आपने नहीं किया है तो प्रायक्सर फंगीसाइड का प्रयोग आप कर सकते हैं। किसान भाइयों, कमेंट करके अवश्य बताएं कि आप सोयाबीन में कौन सा फंगीसाइड देते हैं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलते हैं आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय किसान।